हेलो दोस्तों, आज हम तुमको बताएंगे गले की piping, kajpatti, button take. आपको इन तीनों की जानकारी इसमें देंगे वीडियो में और बताएंगे भी अच्छे तरीके से। ये हमने पहले से ही बना रखा हुआ है, डेट डाल रखा है, अस्तर रोक रखा हुआ है। ये जो हमारा पल्ला है ये बटन टेक है, इसमें हम बटन टेक बनाएंगे। ये हमारा बटन टेक है, इसमें लमसम हम इस हिसाब से, ये हमारा सीधा पल्ला है, इसमें दो इंची की पट्टी हम इस हिसाब से सिलाई लगा लेंगे हम। फिर हम ये दबाव जो दो इंची की पट्टी हमने सिलाई लगाई हुई है, इसको लमसम हम इस हिसाब से आधा इंच मोड़ लेंगे इस हिसाब से, जिससे हमारा रेशा बाहर की तरफ ना निकले। अब इसको हम इस हिसाब से पलट लेंगे। पलटने के बाद में इस पे हम ऊपर की सिलाई लगा लेंगे। अब इसी प्रकार से हम काज पट्टी भी बना लेंगे। इसी प्रकार से अस्तर हम बराबर कर लेंगे। बराबर करने के बाद में इस हिसाब से इस पे हम रख कर के सिलाई लगा लेंगे। जो हमारा दो इंची का टुकड़ा है जो हम बना रहे हैं काज पट्टी, उस पर हम सिलाई लगा रहे हैं। इस हिसाब से इसको हम मोड़ लेंगे। मोड़ने के बाद में हम सिलाई लगा देंगे। अब हम piping के बारे में बताएंगे आप आपको।
फिर ये हमने डेढ़ इंची की पट्टी काटी हुई है, इसको हम डबल फोल्ड कर कर इसको इस हिसाब से दोहरा कर कर सिलाई इस पे लगा लेंगे हम इस हिसाब से। ये हमारी सिलाई हो चुकी है और इसके बाद में हम इसको इस हिसाब से पलट लेंगे और पलटने के बाद में हम इस पर पाइपिंग पे सिलाई नहीं लगाना है हमें, नीचे की तरफ सूत भर सिलाई नीचे ही लगाना है हमें, वरना हमारी पाइपिंग ख़राब हो जाएगी। इसी हिसाब से हम दूसरी वाली भी सिलाई पाइपिंग की कर लेंगे। ये हम सामने गला की पाइपिंग के बारे में बता रहे हैं आपको, क्योंकि इसमें पूरे गले की पाइपिंग इसलिए नहीं बता रहे हैं आपको क्योंकि पीछे गले में हमारी डिज़ाइन पड़ेगी, इसी कारण हम पाइपिंग सामने गला की बता रहे हैं। पूरे गले की भी पाइपिंग हम आपको बताएंगे किस प्रकार से डालें और अच्छी तरीके से पाइपिंग भी निकलेगी। इसको भी पाइपिंग के नीचे नीचे ही हमें सिलाई लगा लेना है। इसी प्रकार से ये पाइपिंग निकाल करके हम फिर आपको डिज़ाइन के बारे में भी बताएंगे किस प्रकार से डिज़ाइन डालें और किस हिसाब से इसको हम पल्ला को कंधी जड़ेंगे, इसके बारे में भी आपको बताएंगे।